ये मैं बता रहा हूं, ग्राउंड इन्वेजन होगा गाजा का। इजरायली ट्रूप्स गाजा के अंदर घुसेंगे और गाजा के अंदर घुस के इनका हलवा बनाएंगे, लेकिन उसके पहले गाजा का ऑलरेडी हलवा, फिलिस्तीन कभी गया नहीं है ये रिजवान, ना रिजवान का बाप कभी गया फिलिस्तीन, न ये जितने भी पाकिस्तानी हैं ये कभी फिलिस्तीन गए। इनके पास क्रिकेट खेल रहे हो, क्रिकेट खेलो तमीज से, बिरयानी खिला रहे हैं चुपचाप खाओ गरीबों। तुम्हें क्या, एक बार इन्होंने फिलिस्तीनियों से एम्बुलेंस मांग ली थी, फिलिस्तीनी वैसे ही गरीब हैं, लुटा पुटा मुल्क है उनका। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं the Chanakya dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। आ, कुछ डिफरेंट टाइप की खबरें आज, ज्यादातर खबरें इजराइल को लेकर हैं, Hamas के ऊपर जो जंग है उसको लेकर है, लेकिन फिर भी खबरें दोस्तों डिफरेंट हैं और मैं चाहता हूं कि आप वीडियो के एंड तक बने रहें। मैं आपको बताता हूं क्या क्या हुआ है और बड़ी मजेदार खबरें भी हैं। इजराइल को कहते हैं कि सिर्फ Hamas से नहीं लड़ रहा है इजराइल, इजराइल के दो और फ्रंट है, यानी कि टोटल तीन फ्रंट पे, तीन मोर्चों पे इजराइल लड़ रहा है। पहला जो है लेबनान, दूसरा गाजा, तीसरा सीरिया। लेबनान में है Hezbollah, जैसे यहां पे Hamas है, एक टेररिस्ट ग्रुप है Hamas गाजा पट्टी का, उसी प्रकार से दूसरी तरफ लेबनान है और लेबनान का जो खतरनाक आतंकी संगठन है जिसका नाम है Hezbollah, जिसको भी ईरान ने, जैसे Hezbollah को ईरान ने पैसे दिए हैं, वैसे you know Hamas को पैसे दिए हैं, उसी प्रकार से Hezbollah को भी पैसे दिए हैं ईरान ने। और ये वहां पे, और तीसरी जगह सीरिया, यहां से रॉकेट अटैक इजराइल के अंदर हो रहे हैं। दोस्तों, ये इजराइल के लिए नया नहीं है। जब इजराइल का सिक्स डे वॉर हुआ था तब भी कई कंट्रीज ने एक साथ इजराइल के ऊपर अटैक किया था। ये मैं आपको स्टोरी बता रहा हूं पुरानी, ये स्टोरी है 1967 की। तो दोस्तों जैसा मैंने बताया 1967 सिक्स डे वॉर की कहानी है, जब कई देशों ने, I think पांच देश थे कुछ थे, एक साथ ये चढ़ दौड़े इजराइल के ऊपर। इजराइल ने एक एक को हराया दोस्तों, एक एक को धूल चटाई इजराइल ने, एक एक को। और आज इजराइल वहीं पे अपने आप को पाता है, दुश्मनों से सराउंडेड है, घिरा हुआ है दुश्मनों से, और इजराइल लड़ रहा है। और इजराइल की लड़ाई ना, मुझे महाभारत में जो अभिमन्यु ने लड़ाई लड़ी थी ना, मुझे उसकी याद आ गई। उतनी बहादुरी से जैसे अभिमन्यु लड़ा था वैसे ही इजराइल लड़ रहा है, लेकिन इजराइल इनको ठोकेगा। आप मेरी बात मानो, इजराइल इनको ठोकेगा, क्योंकि सच और हक इजराइल के साइड है। दोस्तों ये देखिए, Hezbollah was founded by Iran Revolutionary Guards. Hezbollah को 1982 में ईरान ने ही पैदा करा था। Hezbollah एक शिया ग्रुप है, मुसलमानों में होता है ना शिया और सुन्नी, Hezbollah एक शिया ग्रुप है और इसको पैदा करा था 1982 में आ, ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स ने, और ये जन्मा ही था कि इजरायली फोर्सेस से ये लड़ सके लेबनान में। इसका जन्म ही उसलिए हुआ था दोस्तों। अब आप समझ लीजिए कि ईरान जो है, ईरान हर चीज चला रहा है, ईरान हर चीज चला रहा है, और ईरान जो है वो सबको फंड कर रहा है, हथियार भी दे रहा है और चुपचाप बैठा हुआ है वहां पे कि देखो क्या हो रहा है। ये सब ईरान की बदमाशी चल रही है दोस्तों। अब ये जो ग्रुप है Hezbollah, Hezbollah ने बढ़ के मार दिया। अच्छा मैं एक बात बताता हूं, ये जितनी भी इस्लामिक संगठन है ना, ये टेररिस्ट, ये सब के सब इनके बारे में कहावत है कि इनकी जो जबान है ना, इनकी लाठी से लंबी है। इनकी जो जबान है इनकी लाठी से लंबी है। ये कर ज्यादा कुछ नहीं सकते, ये बोलते बहुत ज्यादा हैं। ये चुपचाप आए, बच्चों को मारा, लोगों को मारा, अब ये हाय तौबा कर रहे हैं, अब ये भाग रहे हैं। अब वो कह रहे हैं मेरे अब्बू को मार दिया, मेरे अब्बू के सर पर बम मार दिया तुमने। अबे तुम्हारे अब्बू को तो मरना ही था, तुम क्यों आए यहां पे इसराइल? तुमने किसी के बाप को मारा, उसने तुम्हारे अब्बू को निपटा दिया, ये तो होना ही है यार, इसमें रोना कैसा? देखो जब तुम तलवार निकालोगे और तलवार से जंग करना चाहोगे तो तुम्हारा अंत भी तलवार से ही होगा, ये सिंपल सी बात है। This is age old wisdom यार। अब देखो इन लोगों ने क्या करा है कि soldiers are responding with artillery and mortar shells towards origin of launching in Syria. Syria से इनके ऊपर अटैक कर रहे हैं। इसराइल ने सीरिया को भी निपटाना शुरू कर दिया है। और ये ग्रुप ने क्या क्लेम करा था मैं बता रहा हूं। Hezbollah ने बोला था कि Israel can't even imagine the size of our arms stockpile, यानी कि ये जो इजरायली हैं, यहूदी हैं, ये तसव्वुर नहीं कर सकते, सोच भी नहीं सकते कि हमारे पास कितने हथियार हैं। इतने खुश हो गए ये लोग, इतने खुश हो गए ये लोग। अब इजराइल इनको मार रहा है, इनके मुंह से चीखें निकल रही हैं। मैंने क्या बोला था, इनकी जबान ना इनकी लाठी से लंबी है दोस्तों। अच्छा अब देखिए तकरीबन 3600 लोग अभी तक मारे गए हैं, जिसमें से 1200 लोग इजराइल में मारे गए हैं, ठीक है जी। और 1500 Hamas के जो मेंबर हैं आतंकवादी, 1500 Hamas, उनकी लाशें मिल चुकी हैं दोस्तों। इजराइल ने बोला उसकी फोटो वीडियो बनाएं, हम आपको ये सब नहीं दिखाएंगे यहाँ पे, लेकिन उनकी फोटो वीडियोस हैं। और ये बोला है कि 1500 Hamas के फाइटर्स की लाशें मिल चुकी हैं। चुन चुन के इजराइल उनके घर में घुस घुस के चुन चुन के मार रहा है। जहां पे पता लग गया ये घर है, ठीक है, इसके अंदर 8-10 इजराइल ये Hamas के फाइटर बैठे हैं, इनको पता लग गया ऊपर से मारा वहां पे मिसाइल, पूरा घर का घर उड़ा दिया, कहानी खत्म हो गई। ये मैं बता रहा हूं ग्राउंड इन्वेजन होगा गाजा का। इजरायली ट्रूप्स गाजा के अंदर घुसेंगे और गाजा के अंदर घुस के इनका हलवा बनाएंगे, लेकिन उसके पहले गाजा का ऑलरेडी हलवा बन चुका होगा। यानी कि जब तक इजरायली ग्राउंड फोर्सेस घुसेंगी, मुझे नहीं लगता गाजा में कोई बिल्डिंग खड़ी होगी। ऐसे सारी बिल्डिंग जो खड़ी थी वो पड़ी होंगी, खड़े से पड़े हो जाएंगे बिल्डिंगों का हल, और उसके बाद इजरायली सोल्जर्स घुसेंगे और स्ट्रीट टू स्ट्रीट क्लियर करेंगे। ये ये जितने भी टनल है ना, सारे टनल बर्बाद हो जाएंगे। इन्होंने शहर के नीचे शहर बना रखा है Hamas वालों ने, भैया शहर के नीचे शहर, वहां लेबनान ने, Hezbollah ने शहर के नीचे शहर बना रखा है, यानी कि शहर के नीचे पूरे टनल्स हैं। जैसे नीचे से मेट्रो जाती है ना, वैसे इन्होंने इंसानों के लिए एक वैसे ही बना रखा है, वहां से निकल जाओ, वहां से निकल जाओ, यहां से हथियार ले आओ। इजराइल एक एक टनल को बर्बाद करेगा, एक एक टनल को। इसके बाद ये ये खत्म हो गए। मैं आपको बताता हूं और जाके बेंजामिन Netanyahu ने क्या करा है। उसने दो तीन ऐसी चीजें कही हैं जो कि मैं, अगर कोई Hamas वाला सुन ले तो खुद छत के कूद के मर जाए। मैं बता रहा हूं, Hamas वाला डर के मारे।
ये देखिए, यूनाइटेड नेशंस ने यह बोला है कि करीब तीन लाख चालीस हजार जो गाजा के लोग हैं वो अब बेघर हो चुके हैं। इजरायलियों ने बिल्कुल आग बरसा दी आसमान से और ये गाजा वाले दाएं बाएं भाग रहे हैं। देखो, जो उसमें इनोसेंट है मैं उनकी बात नहीं कर रहा, जो पैलेस्टीनियन जो हैं वो इनोसेंट हैं, जो बेगुनाह है मैं उनकी बात नहीं कर रहा। लेकिन मेरा एक सवाल है पैलेस्टीनियन से, तुम लोग Hamas को सपोर्ट क्यों करते हो? तुम लोग Hamas को सपोर्ट क्यों करते हो? और तुम लोग इतना बड़ा विक्टिम कार्ड क्यों खेलते हो हर चीज में? तुमने Hamas को सपोर्ट करा, अब Hamas को जूते पड़ रहे हैं, अब तुम लोग दाएं बाएं भाग रहे हो। तुम लोगों ने Hamas के खिलाफ, तुम लोगों ने क्यों नहीं बोला कि तुम्हें डेमोक्रेसी चाहिए वहां पे? तुम लोगों को डेमोक्रेसी के खिलाफ क्या प्रॉब्लम है, मुझे आज तक ये समझ में नहीं आया। ये अमीरुल मोमिनीन आएगा, पता नहीं क्या क्या उल्टी सीधी अरबी में चीजें सीख लेते हो, वही चीजें रिपीट करते रहते हो। भाई तुम्हें क्या लेना देना अमीरुल फमीरुल से जो भी है। तुम डेमोक्रेसी करवाओ, बढ़िया सा डेमोक्रेटिक कंट्री बनो, तरक्की वरक्की करो। अब यार जिहाद करोगे तो ठोके जाओगे, सीधी बात है। दुनिया के पास पेशेंस नहीं है तुम्हारे जिहाद फी सबीलिल्लाह, इसके लिए किसी के पास पेशेंस नहीं है, रगड़ दिए जाओगे बुरी तरीके से। बाकी तुम्हारी मर्जी है भैया, रगड़ना है तो तुम रगड़ जाओ और कर लो जिहाद। ये देखो भैया, ground offensive is being hinted as Israel vows to wipe off Hamas. Israel ने बोला है कि Hamas को हम दुनिया से नस्त नाबूद कर देंगे, खत्म कर देंगे। ठीक है जी। अच्छा, Hamas का एक जो फाउंडिंग मेंबर था, Hamas का सीनियर मेंबर, फाउंडिंग मेंबर, जिसने Hamas शुरू करी थी उन चार पांच लोगों में से, अबू उसामा, अबू उसामा, उसका नाम था अब्दुल फतेह दुखन, दुखन था इसका नाम, इसको भी दुख हो गया है दुखन को। इजरायली एयरफोर्स ने ऐसा बम मारा कि दुखन, दुखन की दुकान उड़ गई। ठीक है दोस्तों, उसको अबू उसामा भी बोलते थे, अब्दुल फतेह दुखन को। तो the prominent member was taken down in Nuseirat neighbourhood in the centre of Gaza. ये नुसरियत एक कॉलोनी है, नुसरियत, नुसरियत में रह रहा था और ये स्कूल का प्रिंसिपल था। ठीक है जी, ये स्कूल का प्रिंसिपल था और मुस्लिम ब्रदरहुड से ये इंस्पायर होके इसने शुरू करी Hamas, शेख अहमद यासीन के साथ मिलके, जो फाउंडर था Hamas का, इसके साथ। तो यानी कि ये देखो, ये स्कूल टीचर, स्कूल का प्रिंसिपल था ये। यानी कि देखो, Osama bin Laden engineer, Zawahiri doctor, ये सारे पढ़े लिखे हैं, ये स्कूल का प्रिंसिपल है और ये आतंकवादी बन गया स्कूल का प्रिंसिपल। अब सोचो आप, यानी कि एजुकेशन इसका इलाज नहीं है, ये खून में चीजें होती हैं भाई, ये ये डीएनए का पार्ट है। आप इसको, आप पीएचडी कर लें, आप डबल ट्रिपल पीएचडी कर लें, जब आपके दिल में ये है कि मुझे छाती से 25 किलो आरडीएक्स लगा के बटन दबाना है और बहत्तर हूरें मुझे चाहिए तो चाहिए फिर।
फिर आपको न्यूक्लियर, आपको नोबेल प्राइज मिला हो, आप न्यूक्लियर साइंटिस्ट हो, आप न्यूरोसर्जन हो, आप कोई भी हो यार, जब आपके दिल में जिहाद है, जब आपको फटना ही फटना है एक दिन, जब आप चाहते हैं कि मेरा फ्यूचर ऐसा ही हो कि मैं जाके बटन दबाऊं और मैं फट जाऊं, तो भाई फिर तो यही पैदा होंगे सब, और वही पैदा हो रहे हैं वहां पे लेबनान में। तो इसको निपटा दिया भाई, ठीक है, इसका thank you बोल दिया है और इसराइल ने बोल दिया कि ओके टाटा बाय बाय, तुम चलो। इसके अलावा इमरजेंसी गवर्नमेंट, Netanyahu ने देखिए बहुत बढ़िया काम करा, उसने एक इमरजेंसी गवर्नमेंट तय कर दी। एक तो खुद की सरकार चल रही थी, उसने बोला इमरजेंसी गवर्नमेंट, और उसके अंदर जो ऑपोजिशन पार्टी का लीडर था बेनी गैंट्स, बेनी गैंट्स को उसने अंदर ले लिया। उसने बोला कि भाई तू भी मेरे बगल में बैठ, और ये होगा इमरजेंसी गवर्नमेंट, और इसकी बनेगी एक वॉर कैबिनेट। तो थ्री मेंबर वॉर कैबिनेट है जिसमें कि Netanyahu, गैंट्स और defence minister Yoav Gallant and two other top official as observers. ये बन गई वॉर की कैबिनेट। तो दोस्तों ये देखिए, ये बात है कि उसने ये नहीं बोला कि मैं प्राइम मिनिस्टर हूं और मैं अकेले ही करूंगा काम और सारा जितना भी श्रेय मिलेगा इसराइल को जीतना ही एंड में, ये बात तय है कि इसराइल को जीतना। उसने बोला नहीं, उसने बोला कि जो मेरा ऑपोजिशन वाला है उसको भी लो। पर एक चीज है आपको इसराइलियों के बारे में मानना पड़ेगा, एक चीज है, जब देश की बात आती है ना तो चाहे ऑपोजिशन, और इसराइल की पॉलिटिक्स भी उतनी खतरनाक है जितनी हमारी है, और इसराइल की पॉलिटिक्स भी कई जगह उतनी गंदी है जितनी हमारी है, लेकिन हम में और इसराइलियों में पता है सबसे बड़ा फर्क क्या है? सबसे बड़ा फर्क यह है हमारे हमारे और इसराइलियों के बीच में कि जब देश पे मुसीबत आती है ना तो वहां की ऑपोजिशन पार्टी चूचू कूकू नहीं करती। बॉस ये बात ध्यान रखना आप, ये बड़े मार्के और बड़े पते की बात बोल रहा हूं। जब देश पे विपदा आती है वहां पे, तो वहां पे ये कोई नहीं बोलता कि सर्जिकल स्ट्राइक की प्रूफ दिखाओ, कोई आर्मी चीफ को सड़क का गुंडा नहीं बोलता। वहां पे ये नहीं बोलता कि बालाकोट में सिर्फ कुछ कौवे मरे थे और कुछ पेड़ गिरे थे, है ना, ये सब कोई नहीं बोलता। ये सब जब देश पे विपदा आती है सब लोग एकजुट हो जाते हैं, एक बन जाते हैं, कहते हैं हम लोग एक ही हैं यार, एक बार ये लड़ाई खत्म हो जाए फिर आपस में जो हमारा झगड़ा है ना, चुनावी झगड़ा, बाद में झगड़ लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आज ये मौका नहीं है। ये मैच्योरिटी इसराइल में है, हमारी पार्टीज के बीच में मैच्योरिटी नहीं है। आधे समय एक दूसरे की टांग खींचने में ही उन्होंने निकाल, वो तो भारत इतना बड़ा देश है, ऑलमोस्ट डेढ़ अरब का देश है, दुनिया की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है, इसलिए ये जो जहाज़ है ना, अगर भारत को हम एक जहाज़ से कंपेयर करें तो जहाज़ ये आसानी से हिलता नहीं क्योंकि बहुत बड़ा जहाज़ है। और भारत का जो साइज़ है, भारत की जो डेप्थ है, भारत की जो पॉपुलेशन है, भारत की जो संस्कृति है, महान देश है, इसकी वजह से, वरना इन लोगों ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी थी डुबाने में। जस्ट इमेजिन। अब दोस्तों इसके अलावा इसराइल के पीएम ने बोला है कि every Hamas member is a dead man. ये देखिए, in his statement Netanyahu for the first time clearly expressed Israel's intention to destroy Hamas following the surprise attack on Saturday. Hamas is Daesh and we will crush them and destroy them as the world has destroyed Daesh. उसने बोल दिया कि देखो Hamas का एक एक बंदा ना जिंदा लाश है, साफ सीधी बात है। अगर मैं हिंदी में इसका अनुवाद करूं तो उसने बोल दिया कि Hamas का एक एक मेंबर जिंदा लाश है, he is a dead man walking.
और ये प्रधानमंत्री बोल रहा है इसराइल का, ये कह रहा है जैसे दाइश है, इस्लामिक स्टेट, दुनिया ने इस्लामिक स्टेट को निपटा दिया, वैसे ही इसराइल जो है Hamas को निपटा देगा, Hamas will cease to exist. ये बोला इसराइल के प्राइम मिनिस्टर ने, और ये इसराइल का इंटेंट है। उसने अपने पूरे मतलब देश के सामने बोला है, ऐसा नहीं कि छुप छुप के कहीं बात नो, सबके सामने उसने बोला है कि मेरा ये लक्ष्य है, मैं इनको निपटा दूंगा, आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों। और ये मैं बता रहा हूं इजरायली क्या करते हैं, मैं इनके बारे में मैंने काफ़ी कुछ लिखत पढ़त करी, और आर्मी में, Indian Army में तो मैं पढ़ाया गया था। मुझे याद है जनरल मोशे दयान के बारे में, I think part B का पेपर था या किसी का पेपर था, मुझे याद नहीं है, पर कोई ऐसा पेपर था जहां पे हमें मोशे दयान के बारे में लिखना पड़ा था। वो एक जनरल था इसराइल का मोशे दयान, वो एक आंख उसकी नहीं थी तो एक आंख में पैच पहनता था। तो मोशे दयान के बारे में तो मैंने इसराइल के बारे में डिटेल में स्टडी करी है दोस्तों, कब ये देश बना, ठीक है, इन्होंने क्या क्या प्रॉब्लम्स फेस करी, राइट। इनके 1967 का वॉर हुआ, सिक्स डे वॉर जिसको बोलते हैं, फिर इनका योम किपुर हुआ, योम किपुर वॉर 1973 का, और इनमें कब कब 83 में क्या हुआ, बाद में एक एक समय इनके मुल्क में क्या क्या हुआ, ये सब के बारे में मैंने डिटेल में पढ़ा है। और मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं ये इजरायलियों के बारे में, ये जो कह रहे हैं ना कि ये देखिए इन्होंने मन बना लिया है, क्योंकि इनको पता है, देखिए अगर जैसे और देश होते हैं ना, लड़ाई जीतते हैं हारते हैं, ये सब चलता है देशों में, राइट। इंडिया ने 1999 में कारगिल को आ, पाकिस्तान को कारगिल में हरा दिया था, राइट। लेकिन पाकिस्तान है ना अभी भी, पाकिस्तान वजूद में है कि नहीं है? है ना, बिल्कुल है पाकिस्तान वजूद में। 1962 में चाइना के साथ लड़ाई हुई थी, हम हारे थे वो लड़ाई, चाइना जीता था, ये बात सच है। लेकिन भारत है ना वजूद में। लेकिन इसराइलीज को पता है कि अगर ये हार गए तो इसराइल खत्म हो जाएगा फिर उस नक्शे से, क्योंकि ये जितने भी इस्लामिक देश हैं जो इसराइल को सराउंड करके बैठे हैं, जितने भी हैं इसराइल को सराउंड करने वाले, ये सब चाहते हैं कि ये जब टू स्टेट सोल्यूशन है ना, जो जिसके बारे में पुतिन ने भी बात करी, दुनिया भर बात कर रही है, टू स्टेट सोल्यूशन, पैलेस्टीन अपनी जगह रहे और इसराइल अपनी जगह रहे और अमन शांति से रहे, ये चाहते ही नहीं इस्लामिक देश टू स्टेट सोल्यूशन। मैं आपको बता रहा हूं ये सब झूठ है। इनकी जो स्ट्रीट है, इनकी जो, इन्होंने कोई कागज कोई भी साइन करा हो किसी ने, ठीक है, लेकिन जो इनकी स्ट्रीट है, जो आम सड़क पे चलता बंदा है, वो चाहता ही नहीं इसराइल को यार कि इसराइल रहे। मैं आपको बता रहा हूं, आप पाकिस्तान चले जाओ, दूर क्यों जाना, इतना बगल में पाकिस्तान है, पाकिस्तानियों से पूछ लो। वो नहीं चाहते टू स्टेट सोल्यूशन, वो नहीं चाहते। वो वहां पे जहां पे इसराइल है वहां पे चाहते हैं कि वहां पे पूरा पैलेस्टीनियंस का कब्जा हो और यहूदियों को मार के फेंक दो समुद्र के अंदर। Hamas यही कहता है। इसराइल ने तो बोला था, इसराइल ने ऑफर करा था कि टू स्टेट सोल्यूशन करते हैं, जमीन का लेन देन करके खत्म करते हैं, तुम अपने खुशी रहो, हम इधर खुश रहते हैं, अपने कहानी खत्म। Hamas ने माना नहीं माना, Hamas ने सबोटाज कर दिया, ईरान ने सबोटाज कर दिया भाई, Hezbollah ने सबोटाज कर दिया, सीरिया अटैक कर रहा है वहां से। ये क्यों हो रहा है, ये हो क्यों रहा है? आप ये समझो ना कि ये चक्कर क्या है पूरा। ये चक्कर ये है कि टू स्टेट सोल्यूशन क्या है, ठीक है, कि पहली जो हमारी बाउंड्रीज थी वहां पे चले जाएंगे। अब <clears throat> लोग कहते हैं इसराइल ने फिलिस्तीन का एरिया घेर लिया, वो तो घेरेगा ही। अरे बेवकूफ के बच्चों, तुमने अटैक क्यों करा उसके ऊपर?
तुमने हमला क्यों करा इसराइल के ऊपर? इसराइल बना था, वो तो यूएन चार्टर के तहत बना था, यूनाइटेड नेशंस में सब देशों ने वोटिंग करी, पूरी दुनिया ने डिसाइड करा कि ये जो एरिया है एक जमाने में इसराइल था, यहां पे इसराइल दोबारा गठित होगा, यहां पे बनेगा इसराइल, इसराइल बन गया। और जैसे ही इसराइल बना, एक दो महीने के अंदर उसके ऊपर अटैक करना अरबों ने शुरू कर दिया, क्योंकि डे वन से अरब नहीं चाहते थे। डे वन से ये लोग जो आसपास की इस्लामिक पॉपुलेशन थी नहीं चाहती थी वहां पे ये हो, इनकी तब से लड़ाई चल रही है, डे वन से इनकी लड़ाई चल रही है और इनकी रोज ठाठा ठाठा होती थी। अब इसराइल किसी तरीके से बच गया, ठीक है, फिर सारे देशों ने मिलकर इसराइल के ऊपर हमला करा, इसराइल ने उनको जूते मारे। ये भी इतिहास है, 1967 में भर भर के जूते मारे इसराइल ने, भिगा भिगा के चप्पल मारी उनको, जलील करा, बेइज्जत करा, हरा दिया, उनकी जमीन घेर ली। फिर इन बेवकूफ के बच्चों ने अटैक करा 1973 में, फिर इसराइल ने इनको हराया, इनकी जमीन। यार तुम अटैक करोगे वो जमीन घेरेगा तुम्हारी, जाहिर सी बात है। जब लड़ाई होती है, अगर तुम जमीन के लिए लड़ रहे हो, तुमने क्यों इसराइल के ऊपर अटैक करा? क्योंकि तुम्हें इसराइल की जमीन चाहिए, इसलिए अटैक करा, ठीक है। इसराइल ने तुम्हें हरा दिया, लड़ाई तुमने शुरू करी थी, इसराइल ने तुम्हें हरा दिया, तुम उसकी जमीन नहीं ले पाए, इसराइल ने तुम्हारी ले ली, फिर रो क्यों रहे हो? Why are you playing the victim card? यही तो मेरी, यही मेरी सबसे बड़ी शिकायत है पैलेस्टीनियन से। They invented the victim card. ये हर चीज पे खुद अटैक करेंगे, खुद जूते खाएंगे, फिर रोएंगे हमारे साथ बुरा हो गया, open air prison, world's largest open air prison, गाने सुनवा लो पैलेस्टीनियन से। मेरी तो एक रुपए की सिंपैथी नहीं है इन लोगों के साथ, एक रुपए की सिंपैथी नहीं है इन लोगों के साथ। अब दोस्तों और देखो दोस्तों, first plane carrying US armaments arrived. पहला जो जहाज है अमेरिका का जिसमें गोला बारूद हथियार इसराइल के लिए थे, वो इसराइल में लैंड हो चुका है। और US armaments arrived at Nevatim airbase in southern Israel on Wednesday. Wednesday यानी कल, कल पहला लैंड कर गया था हवाई जहाज भाई साहब, ठीक है जी, ये लैंड कर गया है। और cooperation between the two militaries key part of ensuring regional. America ने बोल दिया तुम्हें पैसे चाहिए पैसे, तुम्हें हथियार चाहिए हथियार। अब एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक अमेरिकन जहाज वहां पे लैंड करेंगे और गोला बारूद वहां पे, क्योंकि देखिए ये लड़ाई लंबी होने वाली है। और मुझे लगता है कि इंडिया को, मैं बार बार ये कह रहा हूं, इंडिया को अपने जो टॉप लाइन हथियार है ना, टॉप लाइन हथियार, मैं तो कह रहा हूं एक आध अग्नि शग्नि भी दे दो उनको, इसराइल को, अग्नि, नाग, त्रिशूल, आकाश सब दे दो, पृथ्वी, पृथ्वी मिसाइल आपके पास दुनिया भर की पड़ी है, दे दो तीस चालीस पृथ्वी मिसाइल, बोलो बस यहां से बटन दबाओ, ठीक है। तेल अवीव में बैठ के जनरल साहब बटन दबाएगा, कह रहा हेलो गुड मॉर्निंग, पृथ्वी गई भूम, एक किलोमीटर बाय एक किलोमीटर का एरिया बिल्कुल सफा। ये करना चाहिए। पृथ्वी मिसाइल है, पिनाका है, ब्रह्मोस है, सब भेजो, एक एक करके सब भेजो, फ्री ऑफ कॉस्ट। हमारे एयरक्राफ्ट कैरियर भेजो, आपको जो भेजना है भेजो, इसराइल की पूरी मदद करो, ठीक है, अच्छा रहेगा। हमारे इंडियन एयरफोर्स के पायलट्स की भी प्रैक्टिस हो जाएगी। इसराइल के ऊपर से उड़ के जाओ, सीरिया पे बम मार के वापस आओ, Just keep on hammering everybody, all the enemies of Israel, जो भी इसराइल का दुश्मन है उसको ठोकते रहो, ठोकते रहो, ठोकते रहो, जब तक उसकी नाक से लकीरें ना निकले, ठोकते रहो। जैसे वो एफएम वाला कहता ना, बजाते रहो, बजाते रहो बस। अच्छा जी, अंत में मैं बात करना चाहता हूं पाकिस्तान के क्रिकेटर Mohammad Rizwan के बारे में। Mohammad Rizwan अच्छा खेला, सेंचुरी बनाई श्रीलंका के खिलाफ, और Mohammad Rizwan ने बोला कि ये जो मेरे ब्रदर्स एंड सिस्टर्स हैं पैलेस्टीन के, उनके लिए मेरा दिल धड़कता है, मेरा दिल धड़कती और मैं उनको डेडिकेट करती है अपनी सेंचुरी। Mohammad Rizwan ने बोला देखो ये सब चोर हैं पाकिस्तानी, ठीक है, ये फरेबी लोग हैं, फ्रॉडिये हैं, 420 हैं, दो नंबर के लोग हैं, राइट। पाकिस्तान क्या कहता है, भारत एशिया कप खेलने के लिए पाकिस्तान नहीं आया, इसलिए भारत जो है ना वो खेल और सियासत को मिक्स कर रहा है, खेल और पॉलिटिक्स को मिक्स। ये तुम क्या कर रहे हो यहां पे? क्रिकेट खेल रहे हो, क्रिकेट खेलो तमीज से, बिरयानी खिला रहे हैं, चुपचाप खाओ गरीबों, तुम्हें क्या लेना देना है भाई फिलिस्तीन में क्या हो रहा है? ये फिलिस्तीन कभी गया नहीं है ये रिजवान, ना रिजवान का बाप कभी गया फिलिस्तीन, न ये जितने भी पाकिस्तानी हैं ये कभी फिलिस्तीन गए। इनके पास जिस दिन पैसा आएगा ना, मैं बता रहा हूं इतने चोटे हैं ये, जिस दिन पैसा आएगा ये लंदन में फ्लैट खरीदेंगे, जिस दिन पैसा आएगा कनाडा भाग जाएंगे, जिस दिन पैसा आएगा ऑस्ट्रेलिया चले जाएंगे, जिस दिन पैसा आएगा यूएसए चले जाएंगे, लेकिन दिल में फिलिस्तीन है। जाना नहीं है फिलिस्तीन, दिल में फिलिस्तीन है। नहीं समझ रहे? फिलिस्तीन के नाम पे सिंपैथी गेन करो, फिलिस्तीन के नाम पे विक्टिम कार्ड प्ले करो, लेकिन फिलिस्तीन के लिए कुछ अपनी मैच फीस दे तू फिलिस्तीन को, तब हम मानेंगे। Mohammad Rizwan और पूरी पाकिस्तानी टीम ये कुछ नहीं करते, मैं बता रहा हूं, ये सब के सब आपने, मैं आपसे मेरा मतलब है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, आपने बहुत बड़ी गलती कर दी भाई साहब, इनको वीजा देके ग्यारह टेररिस्ट आपने लश्कर तैयबा और जैश मोहम्मद के इंडिया में बुला लिए, सब आतंकी हैं, ये शक्लें देखो इनकी, ये सब के सब आतंकी हैं, सब के सब। ये रिजवान किस दिन फट जाएगा पिच के ऊपर, ठीक है। लोग मुझसे कहते हैं hate speech, this is not hate speech, this is the truth. ये कह रहा है सपोर्ट में, और इतने बड़े चोटे हैं, एक बार इन्होंने फिलिस्तीनियों से एम्बुलेंस मांग ली थी, फिलिस्तीनी वैसे ही गरीब हैं, लुटा पुटा मुल्क है उनका, उनसे भी इन्होंने पैसे मांग लिए। तो ये कुछ नहीं कर रहा, मैं आपको बता रहा हूं। जैसे कि साकिब निसार था ना, इनका जज, सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस था साकिब निसार, उसने बोला मैं पाकिस्तान में डैम बनाऊंगा, किसी गरीब से दस रुपए लिए, किसी से बीस रुपए लिए, करोड़ों रुपए इकट्ठा करके वो गायब हो गया साकिब निसार। मैं आपको बता रहा हूं, अब पाकिस्तानी क्या शुरू करेंगे, ये चंदा लेंगे फिलिस्तीन के नाम से, ये फिलिस्तीन के नाम से चंदा लेंगे रिजवान टाइप के लोग, बाबर आजम टाइप के लोग, और उसको लेके गायब हो जाएंगे। वेस्ट को गाली देनी है, रहना भी वेस्ट में है, गाली पश्चिमी देशों को देनी है, रहना भी वहीं पे है, पैसा भी वहीं से कमाना है, सब कुछ वही करना है, नाम फिलिस्तीन का लेना है लेकिन फिलिस्तीन जाना नहीं है। क्यों नहीं जाके फिलिस्तीन में क्रिकेट खेलते? मैं पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को एक बात बताता हूँ, वर्ल्ड कप की तुम्हारी जितनी कमाई है, अगर तुम सच में इतने बड़े मुसलमान बन रहे हो, इतने बड़े तुम कह रहे हो कि हम पैलेस्टीनियंस के हामी हैं, इतने बड़े सपोर्टर हैं पैलेस्टीन के, तो मैं पाकिस्तान क्रिकेट टीम को बोलता हूँ तुम्हारी जितनी भी वर्ल्ड कप की अर्निंग्स हैं तुम सारी की सारी लो और पैलेस्टीनियन अथॉरिटी को दो कि नहीं ठीक है हमारे पास ज़्यादा नहीं है, लेकिन जितना भी हमारे पास है कम से कम दस पंद्रह घर तो बन जाएंगे फिलिस्तीन में, इतना तो हम कर सकते हैं।
इतना करो तब हम मानेंगे। सब मैं बता रहा हूं, चोटे हैं ये लोग, यहां पे पैसा कमाने आए हैं, विक्टिम कार्ड खेलने आए हैं, और विक्टिम कार्ड भी इन्होंने खेलना पैलेस्टीनियन से सीखा है। I don't trust Pakistanis, मैं बता रहा हूं, मैं पाकिस्तानी को ट्रस्ट ही नहीं करता। ये पहले गले मिलेंगे और गले मिलने के बहाने पीठ में ही खंजर उतारने का काम पाकिस्तानी करते हैं। यही काम रिजवान ने करा। I dedicate my century. अभी रुक जा बेटा, तेरा हलवा बनाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे वीडियो खत्म होता है हमारा। अब आते हैं हम सवाल जवाब पे। दोस्तों पहला सवाल है एस एस राणा का। हेलो भाई साहब, hello Rana ji. In the past you have spoken about mainstreaming of Iran and how it will further downgrade Pakistan. आपने यानी कि पहले आपने ये मेरे लिए बोल रहे हैं कि आपने पहले बात करी थी कि ईरान को मेन स्ट्रीम करने की बात करी थी आपने, और आपने बोला था कि इससे पाकिस्तान डाउनग्रेड होगा और इंडिया का कंट्रोल बढ़ेगा स्ट्रेटेजिक ट्रेड रूट्स में। आपको लगता है कि जो रीसेंट इवेंट्स हैं ये कि ईरान ने Hamas को हथियार दिए हैं और ये सब दिया है, इससे कुछ फर्क पड़ेगा? हाँ बिल्कुल फर्क पड़ेगा दोस्तों। फर्क पड़ेगा इसलिए नहीं कि इंडिया कुछ करना चाह रहा है, इंडिया तो जो करेगा करेगा। इससे राणा साहब फर्क तब पड़ेगा जब you know दुनिया अभी और सख्त से सख्त सैंक्शन लगाएगी ईरान के ऊपर। ईरान के साथ काम करना नामुमकिन सा कर देगी दुनिया। मैं आपको बता रहा हूं, इन लोगों ने जो काम करा है ना, अब इनका भंडा भी फूट गया। ईरान के साथ यही चक्कर है, ये चोरी करते हैं फिर पकड़े भी जाते हैं। यार चोरी करो तो हाथ साफ तो रखो अपने, ये चोरी करते हैं पकड़े जाते हैं। अब ये पकड़े गए, अब पता नहीं चाबहार पोर्ट का क्या बनेगा, I don't know यार, मैं नहीं कह सकता आपको कि ये होगा या ये होगा, मुझे नहीं पता। लेकिन इतना तो है कि इनका हलवा बना दिया यार, इनका हलवा बना देगा दुनिया मिलके, अमेरिका और वेस्टर्न कंट्रीज बनके इतने इनके ऊपर सैंक्शन लगाएगी, इतने सैंक्शन लगाएगी कि ये इनका ईरान का जीना दूभर कर देगी। आप देख लेना अगले हफ्ते 10 दिन 15 दिन 1-2 महीने में आप देख लेना ये जो होने वाला है, मैं आज आपको बता रहा हूं। मानन लखमानी, जय हिंद, जय झूलेलाल, जय श्री राम। जय हिंद मानन जी, जय झूलेलाल और जय श्री राम। मेजर साहब, क्या आपको लगता है कि advance counter missile system like Iron Dome in our north western borders against illegal use of drones, do you think we have और is it the right time? Of course we have. हमारे पास आकाश है, हमारे पास त्रिशूल है, हमारे पास एस फोर हंड्रेड है, हमारे पास और भी सिस्टम्स हैं, हमारे पास शोल्डर फायर्ड इग्ला मिसाइल्स हैं, हमारे पास काफ़ी ऐसे सिस्टम्स हैं। हाँ, एयर डिफेंस में हमें और भी काम करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन एस फोर हंड्रेड इंडिया खुद बनाने की बात कर रहा है और डी आर डी ओ ऑलरेडी इस काम पे लग गया है। तो 2 4 5 साल के अंदर आप देखेंगे कि S four hundred, S five hundred के लेवल का सिस्टम मेक इन इंडिया में बनेगा, मतलब under the make in India scheme India में बनेगा, आप इसको देख पाएंगे। तो हाँ, ये बिल्कुल ठीक बात है। देखिए, इन्होंने पूछा कि इजरायली सिस्टम से, देखिए इसराइल का इसमें ना किस ऑल्टीट्यूड पे आपके थ्रेट कौन से हैं, आपका ज्योग्राफिकल स्प्रेड क्या है थ्रेट का। इसराइल का इतना बड़ा ज्योग्राफिकल स्प्रेड नहीं है, इसराइल छोटा देश है, हमारा हजारों दर हजारों किलोमीटर का है। देखिए, लोग अक्सर इसराइल से कंपेयर करते हैं, इसराइल के चैलेंजेस अपने हैं, हमारे चैलेंजेस अपने हैं, ठीक है। इसराइल को जो देश सराउंड करते हैं वो आतंकी देश हैं ज़्यादातर, most of them are terrorist countries. Israel को जो खतरा है वो टेररिस्ट अटैक्स का ज़्यादा है, हमें खतरा जो है कन्वेंशनल वॉर का ज़्यादा। मैं ये नहीं कह रहा कि उनको कन्वेंशनल वॉर का खतरा नहीं और हमें हमें टेररिज्म का खतरा नहीं है, नहीं, दोनों को दोनों खतरे हैं। लेकिन हमारे जो मेन दुश्मन है वो न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्रीज है, पाकिस्तान और चाइना। इसराइल का ये चैलेंज है, इसराइल के आसपास कोई nuclear, Israel is the only nuclear armed country in the Middle East, ठीक है जी। तो इसराइल के पास एक्चुअली है, ईरान का किसी को पता ही नहीं अभी तक है कि नहीं है, मतलब अभी तक कहते हैं कि क्रिटिकल मास उसने रीच नहीं करा ईरान ने, तो ये चीज़ है। गौरव कपूर, गौरव जी नमस्कार। It feels very disappointing to see so much support for Pakistan cricket team in the stadium and outside as well in Hyderabad. This has been the problem lately within India. The point five front that respected General Bipin Rawat talked about, what is the solution? To see it's more related to religion and we can't change that overnight. मुझे आ, मैं एक आपको बात बताता हूँ, मुझे नहीं लगता कि इसका कोई रिलीजन से, मैं मैं समझ रहा हूँ आप क्या बोल रहे हैं गौरव कपूर जी, आप ये बोल रहे हैं कि साहब हैदराबाद में मुसलमान हैं और इसलिए वो पाकिस्तान की टीम को सपोर्ट कर रहे हैं। मुझे नहीं लगता ये रीज़न है, मुझे नहीं लगता। मैं आपको बताता हूँ क्योंकि इसके ऊपर मैंने डिटेल में स्टडी करी है और मैंने जो पाया है, लोग जो है ना दोस्ती करने के चक्कर में, मैं आपको सच बता रहा हूँ ये बात क्योंकि मेरी इसके ऊपर स्टडी है। एक तो होता है कि मैं इमोशनल आउटबर्स्ट में आपको कुछ बोलूं, दोस्ती करने के चक्कर में लोग बिछ जाते हैं। देखो टॉप टीम्स कौन सी, ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया को कभी वो वेलकम नहीं मिलेगा। आपने कभी एक बात देखी है कि इतने इंडियंस जाके, मैं आपको कॉन्सेप्ट समझाता हूं, ठीक है, ये वो नहीं है जो आप समझ रहे हैं। आप जो कह रहे हैं मैं समझ गया, आप कह रहे हैं कि हैदराबाद की मुसलमान पॉपुलेशन है इसलिए वो मुसलमान मुसलमान पाकिस्तान को भाई भाई समझ के, ये नहीं है, ऐसा नहीं है। हो सकता है वन और टू परसेंट हो, नाइन्टी एट परसेंट के साथ ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम क्या है मैं आपको सच बताता हूं। आपने कभी देखा है पाकिस्तानी यूट्यूबर्स हैं जो बड़े फेमस हो रहे हैं इंडिया में, राइट, और जाके वो इंडिया के बारे में बात करते हैं और लाखों दर लाखों हर एक वीडियो पे उनके व्यूज आते हैं और उनके इंडियंस बड़े फैन हैं, उनके बड़े चैनल, और हर टॉपिक में वो इंडिया को लेकर आते हैं, ठीक है, चाहे कुछ हो जाए उनके टॉपिक पे रोज इंडिया आना ही है। क्यों? क्योंकि उनके जो लोग देखने वाले हैं 99% उनके इंडियंस हैं। तो इंडियंस क्यों देखेंगे अगर वो इमरान खान और नवाज शरीफ की बात करेंगे? इंडियंस तो नहीं देखेंगे, ठीक है। वो अपने देश को ठोकते हैं, इंडियंस एंजॉय करते हैं। और इंडियंस ये जानना चाहते हैं, काफ़ी इंडियंस, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, लेकिन कुछ ऐसे इंडियंस हैं ये जानना चाहते हैं कि भाई पाकिस्तानी हमारे बारे में क्या सोचते हैं। और जब पाकिस्तानी आपके बारे में अच्छी बात करते हैं तो आपको लगता है यार हम बड़े सक्सेसफुल हो गए, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। पाकिस्तानियों के कहने से कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है जी, उन वो कहें तो अच्छा, ना कहें तो और अच्छा। ये जो हैदराबाद में आप देख रहे हैं जो पाकिस्तानी क्रिकेट टीम का वेलकम हुआ है, ये आप देखेंगे और जगह भी होगा, क्योंकि ये एक फितरत होती है कि हम कुछ ऐसा कर दें कि दुनिया भर में लोग हमें अच्छा समझें।
राइट। अब मुझे ये गलतफहमी बिल्कुल नहीं है, मुझे दो रुपए का फर्क नहीं पड़ता कोई मुझे अच्छा समझे बुरा समझे, तो ये वो इशू नहीं है जो आप समझ रहे हैं। That is not the problem, the problem is human mindset. आप कोई भी पाकिस्तानी यूट्यूब चैनल देख लेना जो कि अच्छा कर रहा है, जिसके लाखों में व्यूज आ रही हैं, उसका कंटेंट इंडियन होगा। और क्यों? क्योंकि इंडियन देखना चाहते हैं कि वो हमारी कितनी तक। ये जो गए हैं एयरपोर्ट रिसीव करने के लिए पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को, ये क्रिकेट के फैंस हैं पहली चीज, और कहीं ना कहीं मन में ये बात है कि बाकी लोग हमारे बारे में अच्छा बोलें कि इंडियन बड़े मेहमान नवाज हैं, इंडियन बड़े अच्छे हैं। अच्छा मैं होता मैं जेल में डाल देता है, ग्यारह के ग्यारह जो उतरे हैं सब हथकड़ियाँ लगाओ इनको, सब जेल में डालो, they deserve to be in jail. Babar Azam, Rizwan Fizwan सबको जेल में डालो, ठीक है, किसी लायक नहीं है लोग। लेकिन ठीक है, सब लोगों की अपनी अपनी मंशा भैया, अपनी अपनी राय होती है, ठीक है। अच्छा जी, I have been watching Chanakya Dialogues for a long time and feel I have gained a lot of insights regarding geopolitics. ठीक है जी, so I give you my respect and gratitude, आदर आपको और धन्यवाद। मेरा सवाल है कि why do we consider being Islamophobic as a major problem, but when it comes to minorities such as Jews, it doesn't concern other people, even though total population of Jews is 16 million as compared to 2 billion Muslims? Thank you. ये कहते हैं कि भाई इस्लामोफोबिया का तो बड़ा हुआ है, लेकिन जूस के खिलाफ कोई कुछ भी बोले, यहूदियों के खिलाफ कोई कुछ भी बोले तो लोग कहते हैं साहब इससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता, जबकि यहूदी हैं वो सिर्फ 16 मिलियन है दुनिया भर में, यानी 1.6 करोड़, और जो मुसलमान है दो अरब, दो अरब नहीं है, डेढ़ अरब से थोड़ा सा ज़्यादा है मुसलमान, दो अरब तो नहीं है, लेकिन हाँ ये बात आपकी सच है, ये बात आपकी मानता हूँ मैं, ये बात ठीक है। ये बात इसलिए ठीक है क्योंकि आ, मैं आपको बताता हूँ, कुछ मुस्लिम कंट्रीज में देखिए सत्तावन मुस्लिम कंट्रीज हैं, सबकी सबकी बात नहीं कर रहा मैं, ये चार पांच हैं, पाँच सात होंगी, जैसे पाकिस्तान है, सीरिया है, यमन है, लेबनान है, पैलेस्टीन है, ये सब जो मुस्लिम कंट्रीज है ना चार पांच, ये विक्टिम कार्ड के चैंपियन है यार। ये जो हो रहा है ना ये उसीलिए हो रहा है क्योंकि इन लोगों ने विक्टिम कार्ड को एक फाइन आर्ट बना दिया। हाय हम बेचारे, हाय हम मजलूम, हाय हमारे साथ जुल्म हो रहा है, ये हाय हाय में इन्होंने अपनी पूरी जिंदगी निकाल दी। दुनिया ने हाय हाय में निकाल दी, पाकिस्तान ने हाय हाय में निकाल दी, लेकिन ये निकली है, है और है के बीच में निकला है मामला ये, ठीक है। तो इसलिए है जो यहूदियों के साथ हो रहा है, हमें यहूदियों के साथ खड़ा रहना है। इसका मतलब ये नहीं कि हम मुसलमानों के खिलाफ हैं, नहीं, हम Hamas के खिलाफ हैं। Let me be unequivocal, क्योंकि ऐसे कई मुस्लिम कंट्रीज हैं जो Hamas को सपोर्ट नहीं करते, ठीक है, नहीं करते सपोर्ट। वो वो कह रहे हैं अपना काम करो यार। यूएई ने क्या बोला? यूएई अमीर मुस्लिम देश, शेखों का राज है वहां पे, उनसे बोला आप किसको सपोर्ट करते हैं, इसराइल को कि फलस्तीन को, किसको सपोर्ट करते हैं? शेख ने बोला वल्लाह हबीबी, जो तेल खरीदती हम उसको सपोर्ट करती, ऊंट पे आओ खजूर खाओ तेल खरीदो, हमें क्या लेना देना, एक दूसरे को मार रहे हो मारो, हमें कोई लेना देना नहीं, बताओ तेल कितना चाहिए, बोलो किस भाव पे चाहिए। तो ऐसे भी लोग हैं, सब पाकिस्तान जैसे बावले नहीं होते। Mohammad Rizwan की मैं अपने ब्रदर और सिस्टर गाजा में, ऐसे पगलेट सब नहीं होते, ठीक है ना। अच्छे लोग भी हैं दुनिया में, पागल लोग भी। ये चार पांच मुस्लिम कंट्रीज हैं, यमन, सीरिया, पाकिस्तान, लेबनान और एक आध और आप ले लेना। इन्होंने विक्टिम कार्ड को इनका, इनकी करेंसी विक्टिम कार्ड है, हम बेचारे इसी का खा रहे हैं लोग। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।